नलंदा जिला के हिलसा परखन के जुन्यार गाम में दच्छिन छोर में एक नाला इस्तित है जो ये नाला किदार डाक्टर से होकर गुजरती है और ये नाला बीना पासवान तथ नाला जाकर दुस्रे नाले में मिल जाती है इसी के बीच में लालो देवी का घर इस्तित है जो इससे काफी परभावित है इनके पती बार बार बिमार पड़ जा रहे हैं ये पानी उनके घर में कही बार चले जाते हैं और यभी भी पानी इनके घर में मौजूद है जिसके कारण लालो देवी का रात में कही बार गिर ज आपाई में पानी आता है तो पुरा घर भर जाता है। इसी गाम का रहने वाला हूँ और इससे मैं भी गरासित हूँ आपका क्लिनिक इस नली के बगल में है और मुझा खीस तरह सेर होगी आपके आपके आपसापते हैं आने को बहुत दिका था उस पर लगड़ी थखड़ी है उस पार होता है इसके बनाने मेर लगी हम बहुत कोशिच के मागा नहीं बन सकता है एक दूबार मुख्या जब मिले हम उनको भी गाया तका इनकी बांचागा नहीं बना भी था कभी तो गिल जाते हैं नाली में आदमी नली आईशन बना हुआ कि आ नहीं जा सकता है बरसात के दिनों में तो और बहुत खराब है परसात के दिनों में तो रोट पर नहीं जाड़ जाता है इतना लोग मतलब इस नली से परभावित है इस नली से तो बहुता परभाते मने 400 घर मुखीया जी कैंने के खाली शेत है मैं चाहता हूँ कि नाली बने परखंड बिकास पजाधिकारी जिसका मुबाइल नंबर चोरान में एक टीस एकासी छी आसी एक तालिस पर संपर्क कर इन पर दबाब बनाएं और मेरी मदद करें मैं मुहमद मिश्टालम बिहार के नलंदा जिला के हिलसा परखंड के जुन्यार ग्राम से इंडियार हाट के लिए